नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters. बात करेंगे आज Campus Activewear लिमिटेड के ऊपर। इस चैनल पे मैं उन्हीं stocks पे बात करता हूं जिन पे आपके क्वेश्चंस होते हैं। आप लोगों को क्वेश्चन कैंपस के ऊपर आया हुआ है, बहुत पहले से मेरा इसमें नेगेटिव व्यू रहा है और क्लियरली मैंने बोला है कि ये काम का शेयर नहीं है, ओवर वैल्यूड है। हालांकि लास्ट वीडियो में मैंने कुछ अलग बातें बोली थी, व्यू चेंज किया था, उसके पीछे क्या लॉजिक था उसको डिस्कस करेंगे। रिसेंट में इसके दिसंबर के रिजल्ट भी आ चुके हैं और कल इसकी बोर्ड मीटिंग भी हुई है, कुछ नए डिस्कशंस भी यहाँ पे चल रहे हैं, उन सबको समझेंगे, चार्ट क्या बोलता है वो देखेंगे। लेकिन ध्यान रखिए, आपका कोई स्टॉक पे क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में आप बिंदास बताइए कि इस स्टॉक के ऊपर वीडियो चाहिए। पीछे आपने उसका नाम कमेंट किया है, मुझे पता है, फिर से कर दीजिए। ध्यान रहता है कि इस स्टॉक पे जल्दी से जल्दी वीडियो लाना है और आएगा भी, विश्वास रखिए जल्दी से जल्दी आपके स्टॉक का वीडियो आने वाला है। थोड़ा समय दीजिए एनालिसिस में ताकि अच्छी क्वालिटी एनालिसिस आपको दे पाए। और मेरी पर्सनल ट्रेड और इन्वेस्टमेंट, जहां पर ज्यादातर मुझे कॉन्फिडेंस रहता है कि मैं अपनी तरफ से क्या कर रहा हूं, क्योंकि ये चैनल तो आप लोग जो देते हैं मैं उस पर वीडियो बनाता हूं। मैं अपनी तरफ से जिन स्टॉक को लेता हूं या जिन स्टॉक के मुझे ब्रेकआउट अच्छे लगते हैं वो second channel the bull run stocks पे आते हैं। आप चाहें तो उसे देखिए, सब्सक्राइब करिए। The bull run stocks ये हमारा सेकंड चैनल है और इसको भी जल्दी एक लाख सब्सक्राइबर तक आप लोगों को पहुंचाने की जिम्मेदारी आज मैं आपको देता हूं। ये काम आपको करना है, जो भी डिस्कशन हो उसे अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करना, अगर है तो, नहीं है तो अपना बुद्धि विवेक लगाओ, सीखो, समझो, पैसे बचाओ और पैसे कमाओ। ये देखो कैंपस का चार्ट इस तरीके से रहा है। रिसेंट में हमें यहां से देखो डबल बॉटम फॉर्मेशन के बाद कुछ देखने को मिल रहा है। अभी सुबह सुबह ही मेरे पास काफी मैसेजेस थे, कल भी मैसेजेस थे कि इसकी मीटिंग हो रही है, कुछ हो सकता है क्या। यहाँ पे देखिए कैंपस नीचे आ रहा है, क्या ये सपोर्ट को तोड़ देगा क्या? आज की डेट में सिचुएशन क्या है वो समझेंगे, क्योंकि बहुत से लोग हर चीज को समझने से पहले ही ट्रेड या इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं, वो देखेंगे। साथ में मैंने इसमें पैसा लगाया नहीं लगाया वो भी देखेंगे। पहले चलते हैं एक बार इसका फंडामेंटल रिव्यू ले लेते हैं, उसके बाद करेंगे चार्ट पे चर्चा। तो अब चल रहे हैं हमारे सामने कैंपस के फंडामेंटल्स। याद करिए मैंने कितनी बार बताया कि ये बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड स्टॉक है, बहुत ज्यादा। हालांकि इसका आरओसी आरओई मुझे अच्छा लगता है, लेकिन ओवर वैल्यूड बहुत ज्यादा है। सौ की पी पे कहां भाई। यहाँ पे अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग देखो तो काफी अच्छा है, डेट ठीक ठाक है और यहाँ पे ईपीएस जो है उसको भी ठीक ठाक हम कह सकते हैं। यहाँ पे प्रॉफिट की ग्रोथ खराब रही है और कहीं यही तो रीजन नहीं था कि इतना गिरा, क्या अब कुछ टर्न अराउंड आ सकता है वो हमें समझना होगा। मार्केट कैप थोड़ा सा एक्सपेंसिव दिखाने का तड़का मिलता है और यहाँ पे तो क्लियरली ओवर वैल्यूड हमें स्टॉक देखने को मिल रहा है। फ्री कैश फ्लो कंपनी का खराब रहा है, जो अच्छा साइन नहीं है। इन्वेंट्री टर्नओवर देखो 1.90 का है, तो ये यार ये वो वाले रिटर्न्स नहीं हो सकते जो हमें चाहिए, वो नहीं है, फंडामेंटली उतना स्ट्रांग नहीं है, लेकिन फिर भी क्या टेक्निकली कुछ चेंज है वो आगे पता चलेगा। यहां पर नेक्स्ट बात करते हैं, पहले इसकी इंडस्ट्री की पी भी दिखाना चाहूंगा, ये भी देखिए इसकी पी सौ की है और इंडस्ट्री की देखिए 63 64 के आसपास है। और पूरी जो ये इंडस्ट्री है फुटवियर की, ये आप कह सकते हो कि यहाँ पे पूरा का पूरा मंदी का समय चल रहा है, चाहे रिलैक्सो हो चाहे बाटा हो चाहे कुछ भी हो। रिलैक्सो के ऊपर 960 कटेगा तब जाके कुछ मूव आएगा। ये बात हमने आज से कितने महीने पहले बता दी, आज तक वो लेवल्स नहीं कट रहे। और इसमें 305 का लेवल बताया था लास्ट वीडियो में, वो भी सुनेंगे। पहले आगे की बात करते हैं।
नेक्स्ट चलिए, इसकी एवरेज या मीडियन पी अभी 94 के आसपास हो चुकी है, वो आप देखिए यहाँ पे 94 की एवरेज पी रही है। तो हम ये मान सकते हैं कि मार्केट ने इसको इस पे ही पे एक्सेप्ट भी किया है, ये भी हमें मानना पड़ेगा। आगे बात करते हैं, यहाँ पर क्वार्टर रिजल्ट्स को ध्यान से देखिए। क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे आप समझिए, दिसंबर 2021 का डाटा देखिए, प्रॉफिट देखिए, यहाँ पर दिसंबर 2022 का डाटा देखिए, प्रॉफिट देखिए, दिसंबर 2023 का डाटा देखिए, प्रॉफिट देखिए। सेल्स तो हर साल बढ़ रही है, प्रॉफिट देखो घट रहे हैं, और इस बार सिर्फ 25 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट दिया है। रीजन इज, यहां पे मार्जिन्स देखिए, यहां पे मार्जिन्स देखिए और यहां पे मार्जिन्स देखिए। अगर आपके मार्जिन्स मेंटेन नहीं हो रहे आप गिरोगे। अब मार्जिन मेंटेन नहीं होने के बहुत से रीजन है। कोई बंदे ने कमेंट किया है कि मार्जिन मेंटेन क्यों नहीं हो रहा, इस पे वीडियो बनाओ। अरे यार भाई साहब, कंपनी के अंदर क्या चल रहा है मेरे को कौन बताएगा, मैं क्यों इतनी रिसर्च करने बैठूं जब मुझे चार्ट या फिर ये डाटा सब कुछ बता सकते हैं। मैं ये पूछने बैठूंगा कि भाई तुम मार्जिन मेंटेन क्यों नहीं कर पा रहे हो, नहीं, मैं ये देखूंगा मार्जिन मेंटेन कौन सी कंपनी कर रही है, उधर मुझे पैसा लगाना है। मैं ये देखने नहीं बैठा हूं कि मार्जिन मेंटेन क्यों नहीं हो रहे हैं या इस कंपनी में क्या दिक्कत आ रही है। एज ए रिटेलर मेरे पास इतना समय हो ही नहीं सकता, ये प्रैक्टिकल है ही नहीं। मुझे ये देखना है कि चार्ट क्या बोल रहा है, डाटा क्या बोल रहा है, उसको लेकर मुझे काम करना है। मुझे कंपनी का इंटरनल मैनेजमेंट फोन करके नहीं बताएगा, ना मेरे पास इतना समय होगा कि मैं उसके मार्जिन को देख पाऊं कि उसके मार्जिन क्यों नहीं मेंटेन हुए, रॉ मटेरियल कॉस्ट क्या आई, ये क्या हुआ, वो क्या हुआ, फलाना ढिकाना। अरे कौन बताएगा भाई, रिटेलर को कोई कुछ नहीं बताता। मैं यहां पे वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो बेचारे रिटेलर जिनके पास इंफॉर्मेशन एक्सेस नहीं है, उनको ये दिखाना चाहता हूं कि इस फंडामेंटली और स्पेशली चार्ट पे जो डाटा है उस पर सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है कि आपको करना क्या है, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब मैं आपको वो सिखाना चाहता हूं और आप उस एनालिसिस में घुसना चाहते हो जिसका कोई अंत ही नहीं है। फंडामेंटली रिसर्च का कोई अंत नहीं है। बीइंग अ रिसर्च एनालिस्ट मैं आपको बता सकता हूं, फंडामेंटल रिसर्च का कोई अंत नहीं है। टेक्निकल रिसर्च की एक लिमिटेशन है कि यहां पे जाके आपका सेटअप बोल देगा। फंडामेंटल में कोई सेटअप नहीं होता है, कोई अंत नहीं होता है कितनी रिसर्च होगी। कई कंपनियां कैपेक्स करती है, कोई कुछ करती है, आप कुछ नहीं जानकारी रख सकते, ध्यान रखिए इस बात को। आगे बात करते हैं, यहाँ पे हमने देखा कि मार्जिन मेंटेन नहीं हो रहा है इसलिए दिक्कत है कंपनी के साथ। अब यहाँ पर अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस को, तो पिछले तीन साल में देखिए सबसे खराब पी एंड एल अभी कंपनी का आ रहा है, यानी तीन साल का अगर आप देखें ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का यहाँ पे तो सबसे खराब पी एंड एल है। क्या कंपनी लॉस मेकिंग है? नहीं। ओवरऑल ग्रोथ कैसी है? अच्छी है। सेल्स की ग्रोथ कैसी है? सेल्स काफी अच्छी हो गई पिछले कई सालों में। दिक्कत क्या है? यहाँ पे मार्जिन की दिक्कत है जो पिछले तीन चार साल में सबसे कम आए हैं। तो ये कंपनी की इंडस्ट्री इसके साथ नहीं, पूरी इंडस्ट्री के साथ ऐसा हो रहा है और ये हिट कर रहा है। और आज भी स्टॉक जो है वो ओवर वैल्यूड है, ये हमें पता है। नेक्स्ट बात करते हैं शेयर होल्डिंग को समझो। प्रमोटर का कॉन्फिडेंस अभी भी अपनी कंपनी पे 73% होल्डिंग करके बैठे हैं, 74% अच्छी बात है, बहुत बढ़िया। लेकिन इनका कॉन्फिडेंस है, इनका तो कब लूज हो जाए हमें फोन करके थोड़ी बताएंगे। सोचो फंडामेंटल में तो ये दिखाया जाता है 74% प्रमोटर होल्डिंग है, कंपनी बहुत अच्छी है, ये है वो है, तो ये तो बेचेंगे तो मेरे को फोन करेंगे रिटेलर भाइयों मैं बेच रहा हूं, मेरा कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है, तुम भी बेच लो। अरे कोई नहीं बताएगा भाई साहब, वो चार्ट पे समझना पड़ता है। अब हमें नहीं आता, हम सोचते किसी को नहीं आता, ऐसा नहीं है। जैसे कई चीजें मुझे नहीं आती फंडामेंटली, तो मुझे ये थोड़ी लगता है किसी को नहीं आती, मैं देखता हूं कि उस चीज को मैं अल्टरनेटिवली चार्ट पे कैसे देख सकता हूं, सिंपल बात है।
अब एफ I I को देखो, उन्होंने अपनी होल्डिंग कम करी है, डी I S ने थोड़ी सी होल्डिंग बढ़ाई है और पब्लिक की भी थोड़ी सी होल्डिंग बढ़ी है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज देखिए, एफ I S की होल्डिंग बड़ी, बड़, कम हुई है, यहाँ पे माइनस इसकी बड़ी है डी I S की, पब्लिक की होल्डिंग स्लाइटली बढ़ी है, लेकिन नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स देखो कम हो गए। क्यों? क्योंकि स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था और कंसोलिडेशन में लोग निकल चुके होंगे, ज्यादातर की यही हालत हुई है। और ये स्टॉक जो है अपने highest ever share holding number के पास पास ही ट्रेड कर रहा है। अब बात करते हैं चार्ट पे, लेकिन चार्ट पे चलने से पहले जरा एक बार सुनते हैं लास्ट वीडियो में आखिर बात हुई क्या थी कि जब भी स्टॉक में ऐसी गिरावटें आती है तो एक चीज चेक करिए, क्या वो अपने पिछले मंथ के रेड कैंडल के ऊपर जाता है क्या? तो ये पिछले मंथ की रेड कैंडल है, देखिए इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, इसके ऊपर ये तो ग्रीन है, इसको काउंट ही नहीं करेंगे। रेड कैंडल के हाई के ऊपर उसे क्लोज करना होगा, वो नहीं कर पा रहा ऑन अ मंथली चार्ट, बिल्कुल भी नहीं कर पा रहा। अब जो रिसेंट रेड कैंडल है वो ये वाली है, ये रेड कैंडल है, इसका हाई आता है रुपीज थ्री जीरो फाइव। तो एक लेवल तो हमें यहां पे मंथली चार्ट पे मिलता है कि 305 के ऊपर कम से कम आओ, उसके बाद आगे की बात होगी। यानी कि अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखें आपको पता चलेगा एक शार्प गिरावट आती है यहां पे, एक यहां पर रिकवरी टाइप की कैंडल बनती है जहां से नीचे से रिकवरी अच्छी आती है। यहां पर स्टॉक खड़ा होके बता रहा है कि मेरे में स्ट्रेंथ है, बट ये कंटिन्यू कब होगी? जब आप 305 के ऊपर मंथली क्लोज कर दो। मंथली क्लोज आपकी 305 के ऊपर चाहिए, दिस इज कंपलसरी. इसके ऊपर कंफर्म होगा कि आपका चार्ट सुपर बुलिश होने जा रहा है और वहां पे बेरिशनेस खत्म हो चुकी है। तब तक ये जो है अभी भी बेयर्स की ग्रिप में। तो मैक्सिमम बेरिशनेस जो है वो 305 से शुरू हुई है। अगर मैं धीरे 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 करके इसको यहां से रिकवर करके इसके ऊपर क्लोज करता हूं तो ये सारे बेयर्स जो है वो खत्म हो चुके हैं। अब यही लोग चाहेंगे कि मैं इस शेयर को खरीदूं और यहां पर नए बुल्स भी एक्टिव हो जाएंगे। सो इस पॉइंट को जब हम काट देंगे तो क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पे बेयर्स की ग्रिप जो है वो खत्म हो चुकी है। अब इसी टाइप में यहाँ पे समझिए, इस पॉइंट से हम वापस ऊपर आ रहे हैं तो यहां ऊपर हम टिक जाते हैं 305 के ऊपर, तो हम क्लियर हो जाएंगे कि जितने बेयर्स थे उनको यहां पे नमस्ते किया जा चुका है। तो जैसा कि आपने क्लियरली सुना, हमारी बात हुई है साफ-साफ कि ये स्टॉक जो है 305 के जब ऊपर आएगा तभी इसको देखने लायक बनता है, तब तक ये टाइम पास जोन में है। 305 के ऊपर आता है तब देख सकते हैं, उससे पहले नहीं देख सकते। और कोई भी डिप आती है तो यहां पर उसको देखा जाएगा इस लेवल के आसपास। और अब आप ध्यान से देखिए, मैं इसको डेली चार्ट पे कन्वर्ट करता हूं। यहां पे समझिए हर एक चीज की इंपॉर्टेंस क्या है उसको ध्यान में दीजिए ताकि आप अपने लर्निंग के प्रोसेस को बढ़ा पाए। यहां देखिए, ये जो है यहां पर आज का डाटा है। चलिए इसको थोड़ा सा हम रीसेट कर लेते हैं। यहां पर लुक एट दिस, ये आज का डाटा है हमारे पास में। अचानक इसमें जो है वॉल्यूम के साथ बाय आया है क्योंकि कल इसकी बोर्ड मीटिंग थी, उसका आउटकम निकल के आया है। मैं तो उस न्यूज को भी नहीं देखूंगा कि क्या आउटकम है क्या नहीं, क्योंकि देखिए आप उसका कोई अंत नहीं है न्यूज का, न्यूज का कोई अंत नहीं, रोज कुछ ना कुछ आएगा। आपको क्लियर करना होगा रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट के हिसाब से काम होगा। हालांकि न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट होगी तो वो मीडिया के थ्रू आपको डायरेक्टली ही पता चल जाएगी। यहां समझिए, इस लेवल के पास जब पहले आया था तब हमने बात करी थी कि लास्ट लेग ऑफ करेक्शन हो सकती है, चांसेस आर हाई. और यहां पर देखिए उस टाइम वॉल्यूम के साथ बाय आया। रिसेंट में भी देखिए यहां पर आज वॉल्यूम के साथ एक बाय निकल के आया है। अब कई लोग मुझे कहते हैं वॉल्यूम देखा करो, मैं आपको एक बात बताता हूं, वॉल्यूम का सिग्निफिकेंट इतना नहीं होता है जितना आप समझते हैं।
वॉल्यूम क्या है? किसी बंदे ने 10 लाख शेयर लिए तो किसी ने बेचे भी तो होंगे, कोई तो बेच रहा होगा, कोई पब्लिक ग्रुप तो बेच रहा होगा, तभी तो किसी ने लिया है। दोनों की रिक्वायरमेंट क्या है हमें नहीं पता, हमें अपनी रिक्वायरमेंट क्लियर करनी है। बहुत से लोग ऑफेंड हो जाएंगे, वॉल्यूम को नहीं देखते हो, नहीं देखते, सिंपल प्राइस एक्शन भी एनफ होता है, पढ़ना आना चाहिए, सिंपल बात है। यहाँ पे देखिए स्टॉक के लिए वीकनेस होगी 235 के लेवल के नीचे, यहाँ पे मैं लिख देता हूं ये लेवल होगा 235, इसके नीचे जो है स्टॉक के लिए फ्रेश वीकनेस होगी। अभी स्टॉक देखिए यहाँ पे डबल बॉटम बना के ऊपर जाता है, क्या इसका बॉटम कंफर्म हो गया? सबसे पहले ये बात करते हैं बॉटम डन और नॉट, यहां बात करते हैं तो आंसर इज बॉटम डन होने के मेरे पास मैं एक्सपीरियंस से बता रहा हूं इंडिकेशन है, मैं खराब नहीं कह सकता बॉटम नहीं हुआ, इंडिकेशन है, या तो यहां है या इसके आसपास है। ज्यादा अगर गिरावट भी आनी तो इससे ज्यादा नहीं आ सकती। बॉटम डन होने के इंडिकेशन आ चुके हैं, क्या कंफर्मेशन आए तो वो कंफर्मेशन होंगे 305 की क्लोज मिलने के बाद, तब तक मैं मेरे पास वो कंफर्मेशन नहीं है। उसके बाद मेरे पास एक स्टॉप लॉस बनेगा, फिर मैं कुछ कर पाऊंगा। अभी मेरे पास बॉटम डन होने के इंडिकेशंस है, कंफर्मेशंस नहीं है। पहले तो इंडिकेशन भी नहीं थे, अब इंडिकेशन आने शुरू हो गए हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं आज की डेट के इसके कंप्लीट डाटा की और उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। चलिए यहां पर देखते हैं, अब इसको हम फिर से कन्वर्ट कर लेते हैं वीकली चार्ट पे। हैव अ लुक, इसको वीकली चार्ट पे हम कन्वर्ट करते हैं ताकि हमें डाटा जो है वो क्लियर पता चल जाए और हम उस चीज को अच्छे से एनालाइज भी कर पाए। ये देखिए, लुक एट दिस, ये वीकली चार्ट है, अपने हाई से कितना गिरा, स्टॉक टूट गया 62%, 63% यहाँ पे टूट चुका है। वीकली ट्रेंड शिफ्ट हो रहा है, हो सकता है, लेकिन वीकली चार्ट पे भी अगर आप देखेंगे यही लेवल जो है बार बार इंपॉर्टेंट निकल के आता है। तो 305 के ऊपर किसको देखना चाहिए? जो बॉटम डन होने के बाद स्टॉक में काम करना चाहते हैं उनके लिए 305 इंपॉर्टेंट है। जो कह रहे हैं नहीं हमको बॉटम डन होने से पहले स्टॉक को देखना है, तो फिर वो ध्यान रखिए कि फिर बॉटम डन नहीं हुआ तो फिर तो रिस्की हुआ ना। सिंपली बात यह है कि फिर तो रिस्की प्लेयर्स की काम का हुआ ही नहीं आपके। अगर इसका मंथली चार्ट मैं आपके सामने कन्वर्ट करूं और देखिए इस पे तो मैंने कितनी एनालिसिस करके बताया है कि स्टॉक जो है 250 के आसपास ही अपनी वैल्यू दिखाता है, उससे पहले उसकी वैल्यू है ही नहीं। कित एक साल से शायद मैं बता रहा हूं इसकी वीडियो बना बना के 250 के आसपास इसका वैल्यू है, 250 के नीचे मतलब 250 के ऊपर ये टिकना संभव नहीं है क्योंकि इसकी वैल्यू नहीं थी। एक बार इसको आना पड़ेगा, अब आ चुका है। पिछले चार महीने पांच महीने का ट्रेंड तो देखो भाई साहब, यहाँ पे ट्रेंड क्या है, one two three four five six, छह महीने से देखो ये साइडवेज है और इसमें 305 ये इंपॉर्टेंट रोल है। इसके ऊपर आएगा तो बुलिश होगा ना, कौन मना कर रहा है बुलिश नहीं होगा, मैं खुद कहूंगा बुलिश होगा। अब आपके सामने मैं सबसे पहले चलाना चाहता हूं, दिस इज माय स्क्रीनशॉट. मैंने कंपनी, मुझे इस कंपनी में एक लाख रुपए लगाने हैं और मैं उतना ही पैसा लगा रहा हूं जितना मैं रिस्क ले सकता हूं। एक लाख रुपए मुझे लगाने हैं, अब या तो ये पचास हजार हो जाएंगे या डेढ़ दो लाख हो जाएंगे। तो मैंने कितने लगा दिए, सिक्सटी एट थाउजेंड के आसपास लगा दिए। मेरी एवरेज कॉस्ट क्या है, 272 के आसपास की है। पहले मैंने 280 पे कुछ क्वांटिटी उठाई और रिसेंट में 240-45 की रेंज में जब ये स्टॉक आया, डिप दिया इसने, तब हमने कुछ क्वांटिटी यहाँ पे और ऐड करी, लेकिन उतनी नहीं कर पाई जितनी मुझे करनी है क्योंकि मुझे अभी कॉन्फिडेंस नहीं आया कि बॉटम बन गया गया। अब या तो मैं इसके ऊपर मेरी रिमेनिंग क्वांटिटी लूंगा या फिर स्टॉक यहां से 235 के नीचे कोई डिप देगा तो लूंगा। मेरे हाथ में मेरी प्लानिंग क्लियर है, एक लाख का इन्वेस्टमेंट करना है, 68,000 हो चुके, अब रिमेनिंग 32 कब करेंगे, या तो नीचे गिरावट आएगी तब करेंगे, या मेरा 305 के ऊपर जाएगा तब करूंगा। दिक्कत किसको है, जो यहां से लेके बैठे हैं, यहां से लेके बैठे हैं, यहां से लेके बैठे हैं, उनको पल पल डर लगेगा, 230 के नीचे गया, हाय राम हे राम, वो डरेंगे। हमें डर क्यों नहीं लगेगा? एवरेज कॉस्ट क्या है 272, स्टॉक अगर 200 आ गया क्या हुआ, 20-25% माइनस है ना, ठीक है हो जाएगा मैनेज, इसमें तो पता ही है रिस्क ले रहे हैं, हो जाएगा वो तो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत उसको है जिसका 600 से लिया हुआ है, वो सोच रहा है अब यार ये बढ़ेगा कैसे, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, मैंने खुद लिया है और रिस्की लोगों के काम का है भी। ये सेफ लोगों के काम का कब होगा, जब 305 के ऊपर आए। और जिस हिसाब से मंथली कैंडल बन रही है, चांसेस आर वेरी हाई कि अगर स्टॉक 280-90 के ऊपर निकल जाए इस मंथ में, तो शायद मार्च अप्रैल में ये स्टॉक 305 के लेवल को काट दे। शायद 305 का कब कट सकता है, मार्च या अप्रैल में कट सकता है। अभी फिलहाल कोई उम्मीद है नहीं है। ये पता होने के बाद भी अगर कोई इसमें लगा रहा है पैसा तो वो कौन होगा, रिस्की प्लेयर होगा, जिसे पता है कि हाँ ऐसे ऐसे चलना है। सेफ प्लेयर कोई काम का ही नहीं है, सिंपल सी बात है। यहां समझते हैं, अब इस डाटा को एक बार और समझने की कोशिश करते हैं डेली चार्ट पे। चलिए मैंने इसको डेली चार्ट कन्वर्ट किया। हाँ, have a look at this. यहाँ पे देखिए दिस इज डेली चार्ट, और यहाँ मैं आपके सामने लगा देता हूँ, अ, 200 दिन का मूविंग एवरेज और वॉल्यूम को कर देते हैं हाइड। तो देखिए अब आपके सामने आ गया 200 दिन का मूविंग एवरेज। कितने ही वीडियो में चिल्ला चिल्ला के बताया है कि इस ब्लू लाइन के ऊपर आने दो तब देखना स्टॉक को, और ये अभी कहाँ आ रही है, तीन सौ रुपए के आसपास आ रही है ब्लू लाइन। तो 305 के ऊपर ही बॉटम आउट के इंडिकेशन कंफर्मेशन है, तब तक कंफर्मेशन नहीं है, इंडिकेशंस आ रहे हैं। और यहाँ पर स्टॉक जो है फिलहाल यहाँ इस गैप को फिल करने आ सकता है या इसके नीचे भी जा सकता है, क्योंकि जब तक बॉटम आउट के कंफर्मेशन नहीं हो कुछ भी हो सकता है। तो अब क्या करें, यहां बात करते हैं, उसको समझते हैं। आज की डेट के सिनेरियो को कंप्लीट समझने की कोशिश करिए, दिमाग को ओपन रख के, दिमाग में डायरेक्ट जजमेंट मत बनाइए कि ऐसा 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 हो गया तो ये स्टॉक बर्बाद हो जाएगा, ये होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये सोचिए हमें क्या करना है। जैसे मैं फिलहाल आपको बताऊं, जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं उनके पास क्या ऑप्शंस हैं। देखिए सिंपली एक ही ऑप्शन है, इतना स्टॉक टूटने के बाद अगर मैं होता तो मैं तो होल्ड करता और फिर देखता कि रियल वैल्यूएशन के आसपास, मतलब गुड वैल्यू के आसपास मिलता है तो इसको ऐड करता। अगर इतना टूटने के बाद कोई कहता है नहीं मैं और ऐड नहीं कर सकता तो फिर उसे होल्ड करना पड़ेगा। कोई कहता है कि नहीं मेरे पास तो होल्ड भी नहीं कर सकता मैं, मेरे को तो इससे निकलना ही पड़ेगा, तो निकलो, बात खत्म। फिर क्यों, फिर क्यों रोना चिल्लाना, फिर तो सिंपल सी बात है, आप डिसीजन ले सकते हो। लेकिन हम माइंड में ही क्लियर नहीं करते हमें करना क्या है, तो फिर तो दिक्कत ही होगी ना। सेकंड बात करते हैं यहाँ पे कि फ्रेश इन्वेस्ट वाले, इन्वेस्ट की बात हो रही है भैया, ध्यान से सुनना, ट्रेड की बात नहीं हो रही। कई लोग, अ, एक दो तीन साल के पीरियड को इन्वेस्ट नहीं समझते, वो समझते हैं एक दो महीना इन्वेस्टमेंट होता है, नहीं एक दो तीन साल होता है। फ्रेश इन्वेस्ट वाले, मैंने अपना बता दिया है कि मैं यहाँ पे अपनी कैपेसिटी जितनी है उसका साठ सत्तर टका जो है वो ले चुका हूँ। रिमेनिंग जो है मैं कोई बड़ी डिप पे लूंगा, रिमेनिंग यहाँ पे लिख देते हैं बिग डिप, बिग डिप आएगी तब लेंगे, या फिर above rupees three zero five, above rupees three zero five के ऊपर इंडिकेशन आएगा तब लेंगे, तब तक मैं इसको नहीं लूंगा।
अब फ्रेश इन्वेस्ट करने से पहले क्या देखा जाता है, कंपनी का फंडा कैसा है, कंपनी का फंडा कैसा है। तो मैं कहूंगा ओवर वैल्यूड है, सिंपल सी बात है, कैसे समझ में आती है वो समझ लो। मेरे लिए ओवर वैल्यूड है, कोई कहेगा नहीं है, कैंपस में बहुत वैल्यू है, ये है वो, बहुत बढ़िया बात है, अच्छी बात है, आपको लग सकता है, आपके और मेरे विचार मतभेद हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। टेक्निकल कैसा है, टेक्निकल साइडवेज टू बुलिश है, साइडवेज टू बुलिश हो सकता है। और कंप्लीट बुलिश कब होगा, रुपीस 305 के ऊपर, इसके अबो ही वो बुलिश होने के इंडिकेशन मुझे देगा। तब तक बुलिश होने के इंडिकेशंस मेरे पास नहीं मिल रहे हैं, बॉटम के कंफर्मेशंस नहीं मिल रहे हैं, तभी इसको मैं मानूंगा कि इसका बॉटम डन हुआ है 305 के ऊपर, तब तक मैं नहीं मान सकता, ये मुझे नोट डाउन करना होगा। आगे बात करते हैं, यहां पर is there any swing trade, यहां पे कोई स्विंग ट्रेड है क्या? The answer is no, नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको इशारों में बता रहा हूं, किसी ने अगर स्विंग ट्रेड कर रखी है तो वो रुपीज 235 का ध्यान रखे, रुपीज 235 इस लेवल का भैया ध्यान रखना। ये अगर सपोर्ट रहेगा इंपॉर्टेंट, अगर किसी ने मानो इस रेंज के आसपास स्विंग ट्रेड के लिए ले रखा है 235 का ध्यान रखना, या फिर किसी ने ले रखा है इस रेंज के आसपास ये सोच के कि स्टॉक यहां से नीचे नहीं जाएगा, तो वो भी 235 का ध्यान रखना। नीचे की प्लानिंग नहीं है, मानो स्टॉक 200 आ जाए और आपके पास कोई प्लानिंग नहीं है तो 235 का ध्यान रखो, इसके नीचे समस्या हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है, चिंता, भय, दुख, तनाव, अवसाद, उत्पीड़न, पता नहीं क्या क्या हो सकता है, ये ध्यान रखिए। एक इंपॉर्टेंट चीज और बताता हूं, कैंपस ने जो है जहां तक मैं ये चीजें एक्सपीरियंस से बता सकता हूं आपको, प्राइस वाइज करेक्शन जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली है, बॉटम अब ज्यादा दूर नहीं है, या तो यही है वो 305 के ऊपर कंफर्म होगा, या फिर यहां से थोड़ा एक डिप देकर फिर वो नीचे आ सकता है, ऊपर आ सकता है वापस। तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, almost done price wise, but time wise जो है ना स्टिल पेंडिंग, स्टिल पेंडिंग है इसकी करेक्शन, टाइम वाइज करेक्शन अभी भी पेंडिंग है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक यहां से मतलब एक महीने के अंदर कोई 500-600 आ जाए, उम्मीद करता हूं मैं गलत हो जाऊं, लेकिन ऐसा नहीं है। फिलहाल ऐसी कोई टाइम वाइज करेक्शन कंफर्मेशन नहीं आए हैं कि टाइम वाइज करेक्शन जो है वो पूरी हो चुकी है, तो इस बात का भी ध्यान रखिए। तो वो इसमें आप पैसा कौन लगाएगा, मैंने आपके सामने सारी रिक्वायरमेंट क्लियर करवा दी, अब पैसा कौन लगाएगा, जिसे सारी चीज़ें पता होने के बाद वही लगाएगा ना जिसे नॉलेज है कि उसे करना क्या है, उसकी रिक्वायरमेंट क्लियर हो जाती है। मेरा उद्देश्य है आपकी रिक्वायरमेंट क्लियर हो और आप पैसा खोए नहीं, पैसा लगाने से पहले क्लियर करें लगाना क्यों है। आई होप आपको सब कुछ समझ आया होगा। सारी एनालिसिस मैंने अपनी तरफ से दी है, मेरी फिर भी कोई गलती रहे, मेरे शब्दों से किसी को तकलीफ हुई हो तो मैं उसके लिए हाथ जोड़ के आपसे क्षमा चाहूंगा। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस अगर सीखना चाहते हैं इस तरह मेरे से तो आपको वेव एनालिसिस में आना होगा। वेव एनालिसिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां एक समय में मैं एक ही इंसान को सिखाता हूं। अगर आप सीखना चाहते हैं, एक महीने पहले बुकिंग होती है, डिस्क्रिप्शन में उसकी डिटेल मिल जाएगी आपको, आप चाहें तो बुकिंग करा सकते हैं इस नंबर पे कांटेक्ट करके। ज़्यादातर आपका कांटेक्ट कट जाएगा, वो आपका मिस कॉल जाएगा और आपको हमारी टीम 24 से 48 घंटे में संपर्क करेगी। और क्विक रेस्पॉन्स के लिए आप इस पे नंबर पे व्हाट्सअप करिए, सेंड वेव एनालिसिस डिटेल, और कॉल शेड्यूल कराना हो आप अपना कॉल शेड्यूल करा के रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। साथ में अगर चैनल की डायमंड मेंबरशिप लेना चाहें और live Q and A session में जुड़ना चाहें तो डायमंड मेंबरशिप लेकर लाइव हमारे जो क्यू एंड ए सेशन है उसमें जुड़ सकते हैं, जो कि हमारा सीधा व्हाट्सएप ग्रुप में होता है, जहां पे हम Support Resistance को लेकर डिस्कशन करते हैं और अगर आप चाहते हैं ब्रेकआउट अलर्ट स्टॉक या फिर ऐसे स्टॉक जहां पे रिवर्सल आने वाला है for the quick ultra short term, तो अगर उसकी लर्निंग आपको लेनी है, वो सारी चार्ट आपको चाहिए जहां पे ब्रेकआउट के अलर्ट आने वाले हैं, तो उसके लिए आपको एसटीपी चार्ट स्कैनर ज्वाइन करना पड़ेगा। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वेब एनालिसिस की जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें या संपर्क कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।